हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। और अभी हम जो करेंगे वो हम करेंगे मैथ्स पेडागॉजी, क्योंकि इससे पहले जो न्यूमेरिकल वाला आपका पोर्शन था उसको हम लोग कर चुके हैं। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो आप देख लीजिए, उसमें हमने बहुत ही बेसिक से, और अगर आपको बिल्कुल भी मैथ्स समझ नहीं आती है तब भी आप अगर उस तरीके से उन ट्रिक्स को फॉलो करोगे तो आप हंड्रेड परसेंट मैथ्स में अच्छा स्कोर वहाँ पे कर पाओगे। ओके, और यहाँ पे हम करेंगे मैथ्स की क्या पेडागॉजी हम यहाँ पे करने वाले हैं, है ना, कि मैथ में मैथ को कैसे पढ़ाना चाहिए, मैथ का स्वरूप क्या होता है, मैथ को पढ़ाने के टाइम आपको कौन-कौन सी चीज़ों पे फोकस करना चाहिए, कौन-कौन सी चीज़ों को निगलेक्ट करना चाहिए, यानी कि उनको मतलब वहाँ पे नहीं रखना चाहिए। तो इन सारी चीज़ों के बारे में हम सीखेंगे इस सेशन में। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि इस टाइप के जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं आपकी बराबर आपकी प्रैक्टिस चल रही है लगातार। आपने अभी तक भी अगर आपने प्रैक्टिस नहीं किया है चीज़ों को तो आप जुड़ सकते हो चैनल के साथ और आराम से आप तीन से चार वीडियोस आपको दिन में, ताकि आपकी जल्दी से जल्दी, क्योंकि आपके पास टाइम अब कम है, तो प्रैक्टिस पे फोकस आपका पूरा यहाँ पे होना चाहिए। ओके, फिर स्टार्ट करते हैं हमारी आज की क्लास को, और 45 तक आपका हो चुका है। हम यह समझाने के लिए कि one by four one by three से छोटा है, निम्नलिखित में से कौन सी योजना सबसे अधिक उपयुक्त है। अब देखो क्या होता है, बच्चे आपके जो होते हैं उन्हें क्या लगेगा कि अगर फोर बड़ा होता है तो आपका थ्री मतलब छोटा होता है, तो वन बाई थ्री भी आपका छोटा होगा और वन बाई फोर आपका क्या होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए। ये बच्चों की समझ होती है। तो आपको क्या करना, किस तरीके से आप उनके इस टॉपिक को क्लियर करोगे। तो लघुत्तम समापवर्तन यानी कि एलसीएम, इतने छोटे बच्चे होते हैं तो वो एलसीएम का जो कॉन्सेप्ट है उसको वहाँ पे इतनी आसानी से नहीं समझ पाएंगे। वहाँ पे अभी जो उस टाइम पे हमें सिखाना होता है तो आप ट्राई करना कि आप उनको मूर्त चीज़ें जो दिखा के आप सिखा सकते हो उनसे सिखाओ। ओके, उसके बाद है आपका कागज़ की पट्टियों के द्वारा। बिल्कुल मान लो कि आपके पास ऐसे एक कागज़ है, ओके, उसने आपको किया, आपने क्या किया, वन टू थ्री फोर यानी कि उसको फोर पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। अब आप क्या कर सकते हो कि मतलब उसको बच्चों को काट के बता सकते हो, चारों यहाँ से काट दिया, यहाँ से अब चार पार्ट हो गए। अभी आप का क्या करोगे, यानी कि ये पूरा एक था तो इसमें से एक बटा तीन यानी कि एक बटा तीन हमारे ये तीन पार्ट हो जाएंगे और एक बटा चार यानी कि उसका जो चौथा हिस्सा है वो आपका ये हो जाएगा। तो इस तरीके से आप कागज़ की पट्टियों से वहाँ पे इस कॉन्सेप्ट को क्लियर कर पाओगे। डाइंस ब्लॉक का प्रयोग, डाइंस ब्लॉक का प्रयोग आप जब करते हो तो वो आपके प्लस माइनस इस तरीके की जो आपकी कॉन्सेप्ट होते हैं, आप धारणाएं होती हैं उनको सिखाने के लिए। मान लो ये डाइंस ब्लॉक है, इस तरीके से कुछ हो गए आपके, तो इनको वन एंड टू, तो ये कितने हो गए टू। इस तरीके से आप बच्चों को दे सकते हो, प्लस माइनस इस तरीके से उनको सिखा सकते हो। संख्या चार्ट का यूज यहाँ पे नहीं होगा, तो आपका जो बेस्ट ऑप्शन है वो कौन सा हो जाएगा आपका सेकेंड ऑप्शन, यानी कि आप पट्टियों से उसको क्या कर सकते हो, इस तरीके की फ्रैक्शन की जो भी अवधारणाएं हैं उनको सिखा सकते हो। आप अपने बेस्ट ऑप्शन तक कैसे जा सकते हो देख लो कि उसमें मतलब वो से रिलेटेड होना चाहिए और वो क्या होना चाहिए आपका मूर्त होना चाहिए, क्योंकि बच्चे, बच्चों को आपको हमेशा ध्यान रखना है अपने क्वेश्चंस को करते टाइम पे कि आपके बच्चे जो हैं वो कितने से छोटे हैं, यानी कि प्राथमिक हैं या अपर लेवल के बच्चे हैं। चलेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। प्राथमिक कक्षाओं में बच्चों को गणित पढ़ाने के लिए बनाई जाने वाली पाठ्य योजना का निम्नलिखित में से कौन सा अति महत्वपूर्ण पहलू है? ओके, देखेंगे हम यहाँ पे पाठ्य पुस्तक के अनुक्रम, तो पाठ्य पुस्तक का अनुक्रम करना यानी यानी कि टेक्स्ट बुक को फॉलो करना, यहाँ पे ये हमारा ऑप्शन यहाँ पे नहीं होगा। गणितीय संकल्पनाओं को संरचनात्मक ढंग से प्रस्तुत करना यानी कि presenting mathematical concept in structure, यानी कि आपने एक स्ट्रक्चर बना के दे दिया बच्चे को कि आपका जो स्क्वायर का एरिया आपका होता है वो क्या होता है, ए स्क्वायर, तो इससे भी बच्चे कुछ बेहतर ज़्यादा नहीं सीख पाएंगे। आपको क्या करना, आपको बच्चे को मूर्त तरीके से सिखाना, आपको बच्चे को संदर्भ में सिखाना है, बच्चे को लर्निंग बाय डूइंग से सिखाना है। विद्यार्थियों को अवसर देना, आपका ये इतना पॉजिटिव वर्ड्स है, आप बच्चों को अपॉर्चुनिटीज़ दोगे ताकि वो खुद अपने ज्ञान की संरचना वहाँ पर कर सकें, तो आपका ऑप्शन थर्ड इसमें क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। विद्यार्थियों को अवसर देना कि वे संकल्पनाओं की संरचना करें, यानी कि वो अपने कॉन्सेप्ट्स को स्वयं से वहाँ पर बनाएं। उसके बाद है आपका फोर्थ, क्रियाकलापों को लिखना और इस संदर्भ में प्रश्न लिखना और प्रश्न करा देना, ये आपका कोई भी उचित यहाँ पे आंसर नहीं होगा, तो आपका second option sorry third option इसमें आपका सही हो जाएगा। चलेंगे हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। 48 है आपका, निम्नलिखित में से किसे संरचनात्मक रचनावादी गणितीय कक्षा कक्ष का लक्षण नहीं माना जा सकता है? यानी कि क्या ढूंढना है आपको, निगेटिव पॉइंट्स आपको यहाँ पे ढूंढना पड़ेगा। तो देखेंगे हम, गणित के अधिगम में भाषा और संवादों की भूमिका पर उचित ध्यान दिया जाता है। बिल्कुल, जब तक आप, मैंने ctet के लिए भी बोला, जब तक आप किसी चीज़ की लैंग्वेज को नहीं समझोगे, आप ये नहीं समझ पाओगे उसमें पूछा क्या जा रहा है, तब तक आप उसके ऑप्शंस को या उसकी जो कॉन्सेप्ट्स हैं उनको कैसे समझ पाओगे। तो ये ऑप्शन आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। उसके बाद है आपका, अध्यापक स्वीकार करता है कि दी गई अन्योन्य क्रिया को विभिन्न विद्यार्थी अलग-अलग प्रकार से समझ सकते हैं। बिल्कुल समझ सकते हैं, क्योंकि आपको हमेशा ही डाइवर्सिफाइज वेज यूज़ करने हैं, क्योंकि बच्चे आपके क्या होते हैं, बच्चे आपके विभिन्न प्रकार के होते हैं, बच्चों को आप एक तरीके से वहाँ नहीं पढ़ा सकते। तो ये भी आपका क्या है, ये भी आपका एक पॉजिटिव पॉइंट है। थर्ड देखेंगे, प्राथमिक स्तर पर आकलन के लिए विषय परक प्रकार की परीक्षा का उपयोग किया जाता है, यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप टेस्ट, यानी कि आपने आंसर उसमें दे दिए, चार ऑप्शन दे दिए जिस तरीके से हम ये कर रहे हैं, और इससे आप क्या करोगे, प्राइमरी में असेसमेंट कर लोगे। बच्चा वहाँ पे इतना बड़ा नहीं होता, इतना समझदार नहीं होता है जो उसको ऑब्जेक्टिव दे दो, यानी कि बच्चे को खुद को एक्सप्रेस करने का भी टाइम नहीं मिलेगा, कुछ नहीं, बस आपने सही या गलत के आधार पर आप उसको एसेस कर दोगे तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका निगेटिव हो जाएगा, और निगेटिव ही आपसे पूछा है यहाँ पे नहीं, तो ये आपका ऑप्शन नंबर थर्ड इसमें क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। देखेंगे हम फोर्थ ऑप्शन को, गणित और दूसरे पाठ्येतर क्षेत्रों के बीच संबंध। तो आपको क्या करना है, आपको मैथ्स को सभी के साथ यानी कि अंतः संबंधित करके वहाँ पे पढ़ाना, ये आपका पॉजिटिव है। आपका आंसर इसमें कौन सा हो जाएगा, थर्ड वाला। ओके, चलेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन से कथन की सहमति गणित के संरचनात्मक रचनावादी दृष्टिकोण से की जा सकती है? यानी कि कौन सा कथन ऐसा है जो कि आपका रचनावादी दृष्टिकोण को क्या करता है, एग्री करता है। अपने ऑप्शंस को गणित तथ्यों को सीखने के बारे में सिर्फ आप क्या करोगे, लर्निंग फैक्ट्स, तो फैक्ट्स को तो रटवाना ही नहीं है कभी, आपका निगेटिव वर्ड्स होते हैं, ठीक है। गणितज्ञों से सच्चाई का आविष्कार अपेक्षित करना, तो क्या गणितज्ञ आपको गलत थोड़ी ना बताते हैं, वो सच ही बताते हैं। उसके बाद है गणित पूर्णतः विषय परक है, यानी कि गणित पूर्णतः विषय परक है, यानी कि गणित को आप कहीं बाहर की दुनिया से नहीं जोड़ सकते हो, है ना, तो ये भी आपका गलत हो जाएगा। आपका एक ही यहाँ पे ऑप्शन बचता है, visualisation is an important aspect of mathematics. आपने देखा भी होगा कि मैथमेटिक्स में हम विजुअलाइजेशन को बहुत महत्व देते हैं। विजुअलाइजेशन आपका रचनात्मक यानी कि क्रिएटिविटी का ही एक क्या है, पार्ट है। तो आपका आंसर जो यहाँ पे रचनावादी दृष्टिकोण से जुड़ेगा वो आपका फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। चलेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा क्रियाकलाप बच्चों में त्रिविम समझ को विकसित करने के लिए अधिक उपयुक्त है? यानी कि आपको थ्री डी बच्चे को सिखाना है, थ्री डी डायमेंशनल में चीज़ों को बताना है, तो उसके लिए आपके लिए क्या बहुत उपयुक्त यहाँ पे जो ये दी गई हैं जितने भी ऑप्शन, इसमें क्या रहेगा? तो बोतल के ऊपरी दृश्य को चित्रित करना हो सकता है, मानचित्र पर शहरों का स्थान निर्धारण करना। मान लो आपको इस तरीके से मानचित्र दे दिया है, आपने बता दिया यहाँ गुजरात है, यहाँ महाराष्ट्र है, यहाँ गोवा है, यहाँ कर्नाटक है, यहाँ केरल है, तो इसमें बच्चे की कोई क्रिएटिविटी नहीं और त्रिविमी मतलब यानी कि थ्री डी जैसा यहाँ पे उसने कुछ नहीं सीखा। उसके बाद चंद्रमा के उदय होने का समय, तो ये तो क्या हो गया आपका याद करने वाला काम हो गया, तो वो आपको यहाँ पे नहीं करना। उसके बाद संख्याओं को संख्या रेखा पर ये संख्या खींच दी, यहाँ पे वन टू थ्री ऐसे लिख दिया, तो इसमें भी थ्री डी मॉडल का कुछ नहीं हुआ है, उसके सीधा सीधा एक ही ऑप्शन बचता है आपके पास, बोतल के ऊपरी दृश्य को चित्रित करना, यानी कि कोई बॉटल है उसका जो ऊपरी जो कैप वाला जो टॉप व्यू होता है उसको चित्रित करेंगे तो बच्चे लंबाई, चौड़ाई और गहराई में वहाँ पर जाएँगे। तो आपका ऑप्शन इसमें जो सही हो जाएगा वो आपका फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। गणित के अधिगम के संबंध में निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है? अब आपको यहाँ पे देखना है निगेटिव। कौन सा देखना है? निगेटिव। गणित में उत्कृष्ट प्रदर्शन की प्रतिभा स्वाभाविक होती है ती है, यानी कि ability to perform and excel in mathematics is innate. Innate नहीं होती है भाई, कोई भी अपनी मेहनत से, अपनी लगन से, अपनी प्रैक्टिस से चीज़ों को सीख सकता है। तो ये आपका ऑप्शन यहाँ पे गलत हो जाएगा और हमसे गलत ही पूछा था तो इसलिए आपका यही ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, निगेटिव हो जाएगा। देखेंगे हम अपने नेक्स्ट ऑप्शंस को भी। अध्यापक के सीखने वालों के प्रति विचारों का अधिगम परिणामों पर प्रभावशाली असर होता, बिल्कुल होता है। टीचर यानी कि बच्चे से एक्सेप्ट कर रहा है, इसका बच्चों पर बहुत इफेक्ट पड़ता है। यानी कि आप पहले से ही अगर कोई टीचर किसी बच्चे से बोल देता है कि तुम अच्छा नहीं करोगे तो बहुत चांसेस हैं कि वो बच्चा पेपर में या अपने कंपटीशन में अच्छा नहीं कर पाए, तो इसका बहुत इफेक्ट पड़ता है। ये पॉजिटिव है आपका। विद्यार्थियों की सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि का गणित के निष्पादन पर बिल्कुल असर पड़ता है। बच्चे किस संस्कृति से आते हैं, किस समाज से आते हैं, किस परिवेश से आते हैं, तो इसका भी बहुत अधिक उस पर इफेक्ट पड़ता है। ओके, विद्यालय में दिए जाने वाले निर्देशों की भाषा का असर बच्चे के गणित के प्रदर्शन पर हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। Schools language of instruction can impact a child performance in mathematics, यानी कि आप मैथमेटिक्स में बच्चों को किस तरीके के इंस्ट्रक्शन दे रहे हो इसका भी असर हो सकता है, लेकिन कौन सा नहीं है, यानी कि गणित में उत्कृष्ट करने की ये इनेट नहीं होती है, इसको आप एक्वायर कर सकते हो बाद में भी अपने एनवायरनमेंट से। ओके, तो आपका ऑप्शन इसमें फर्स्ट सही हो जाएगा। चलेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है आपका निम्नलिखित शाब्दिक समस्या के प्रकार को पहचानिए, यानी कि ये कहाँ पे एक समस्या दी गई है, ये किस टाइप की समस्या है उसको पहचानिए यहाँ पे। ओके, तो यहाँ पे देखेंगे हम इसको, मेरे पास छह पेंसिल हैं और मनीष के पास मेरे से दो अधिक हैं, यानी कि जो मनीष है दूसरा लड़का उसके पास कितनी दो अधिक है, दो अधिक है, तो मनीष के पास कितनी हो गई, टोटल एट हो गई। मनीष के पास कितनी पेंसिल है, यानी कि मनीष के पास कितनी पेंसिल है, वो आपसे पूछ रहे थे कि जो समस्या, ये जो क्वेश्चन आपको दिया गया है ये किस टाइप का है, तो ये क्या कर रहे हैं, देखो सबसे पहले तो इसने बताया मेरे पास कितनी है, फिर उसने बताया कि उसके पास, यानी कि उससे तुलना करी कि मेरे से उससे दो ज़्यादा है, और फिर उनको क्या कर दिया, ऐड कर दिया, तो ये हो गया आपका तुलनात्मक जमा या कंपैरिजन एडिशन। ओके, उसके बाद अगर इसी का जैसे वो कहता है मेरे पास छः है उसके पास दो कम है, तो ये आपका हो जाता तुलनात्मक घटा, यानी कि कंपैरिजन करके और सब्सट्रैक्ट कर दिया। व्यवकलित जमा क्या होता है, मैंने जैसे मैंने आपसे बोला कि मेरे पास क्या है, दो दो लड्डू हैं, कुछ भी मान लो, मेरे पास क्या है, दो लड्डू हैं, ओके। उसके बाद मैंने मोहन से दो लड्डू और तीन लड्डू और ले लिए, तो अब मेरे पास कितने हो गए, यानी कि टेक अवे, लेना देना, यानी कि मैंने उससे ले लिए, तो अब मेरे पास कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच, पाँच हो गए, तो ये जमा हो गया। मैं कहती मेरे पास पाँच लड्डू ऑलरेडी हैं यहाँ पे और मैंने दो किसी को दे दिए, तो ये टेक अवे क्या होता है, सब्सट्रैक्शन हो जाता है। ये टर्म्स याद रखना, इसमें से क्वेश्चन आपको मिल सकता है वहाँ पे, ओके। तो आपका ऑप्शन जो है इसमें फर्स्ट सही हो जाएगा, तुलनात्मक उसने क्या किया है, जमा किया है यहाँ पे। उसके बाद है आपका हिंदू अरबी गणना प्रणाली के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है। एक संख्या में अंक की स्थिति इसका मान बताती है, तो बिल्कुल बताती है। यह योगात्मक प्रवृत्ति का है, ओके। उसके बाद है इसमें आधार दो की प्रणाली का पालन किया जाता है। आधार दो की प्रणाली क्या होती है, यानी कि एक और जीरो को ही लेके आप चलते रहे रहोगे, इसी से आपको एडिशन करना होता है। तो आपकी जो Hindu Arabic system of numeration है, इसमें ये इसका यूज यहाँ पे नहीं होता है। यहाँ पे हम यूज करते हैं आपका जीरो से लेके नौ तक के जो हमारे डिजिट्स होते हैं उनका, ओके। तो ऑप्शन आपका यहाँ पे थर्ड सही हो जाएगा। चलेंगे हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है आपका प्राथमिक स्तर पर ज्यामिति के अध्ययन के लिए, अध्यापन के लिए वांछनीय प्रक्रिया पहचानिए, यानी कि कौन सी है कि जो हमें करनी चाहिए। Identify a desirable practice for teaching geometry at primary level, यानी कि प्राइमरी लेवल पर आप कैसे ज्योमेट्री को पढ़ा सकते हो। प्राथमिक स्तर पर ज्यामिति को सरल मूलभूत आकृतियों की पहचान तक सीमित नहीं रखना भाई, आपको बच्चे को कभी भी क्या करना है, सीमित नहीं करना है, ओके। अध्यापक को प्रारंभ में सरल आकृतियों की स्पष्ट परिभाषा देनी चाहिए और उदाहरण नहीं भाई, परिभाषा अध्यापक को नहीं देनी चाहिए, बल्कि बच्चे को हमें क्या करना चाहिए, अवसर देना चाहिए। बच्चों को प्रचुर अवसर दिए जाने चाहिए, वे दिक स्थान की अंतर्दशी समझ को विकसित कर सके, यानी कि जहाँ पर बच्चा एक्टिव है वो आपका बेस्ट ऑप्शन होता है। पूरे ctet के पेपर में इस चीज़ को अपने दिमाग में बिल्कुल बैठा लेना, ठीक है। प्राथमिक स्तर पर व्यापक ज्यामिति शब्द संग्रह का विकास होना उद्देश्य नहीं होना चाहिए। क्यों नहीं होना चाहिए भाई? तो आपका ऑप्शन जो है इसमें वो कौन सा थर्ड सही हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे आपका बच्चा जो है वो एक्टिव है। निम्नलिखित में से क्या गणितीय तर्कणा का सूचक है? ओके, यानी कि मैथमेटिकल रीजनिंग का क्या सूचक है यहाँ पर? तो गणितीय संकल्पनाओं की परिभाषा देने की क्षमता, गणितीय प्रक्रिया की तर्क संगतता देने की क्षमता, परिकलन एबिलिटी टू कैलकुलेट इफिशियंसी, यानी कि परिकलन में निपुणता, ये क्या है, गणितीय तर्कणा नहीं है इसमें।
गणितीय परिभाषा आपने बता दिया, ये भी नहीं, विभिन्न परिस्थितियों में सही सूत्रों को स्मरण करना तो नहीं है। तो क्या है, गणितीय प्रक्रिया की तर्क संगतता, यानी कि ability to provide a justification for a math, गणितीय प्रक्रिया की तर्क संगतता देने की क्षमता आपका ऑप्शन यहाँ पे सेकंड सही हो जाएगा। चलेंगे अपने नेक्स्ट ऑप्शन पर। अभी देखना इतना बड़ा क्वेश्चन दिया है, इसको देख के आपको बिल्कुल भी नहीं घबराना, बहुत ही ईजी होते हैं। इसीलिए मैं आपसे कहती हूँ कि आप क्या करो, थोड़ा सा टाइम वहाँ पर लेके चलो, ताकि क्या हो, आपको वहाँ पर घबराने की ज़रूरत नहीं पड़े और वहाँ पे आपके पास एक्स्ट्रा टाइम होगा तो आप अपने पेपर को भी वहाँ पे अच्छे से चीज़ों को कर पाओगे। ये इतना बड़ा ज़रूर है, थोड़ा टाइम टेकिंग है, बट आपका नंबर इसमें से नहीं कटना चाहिए, है ना। यहाँ पे क्या है, एक सुपर बाज़ार में सब्जियों के मूल्य की सूची निम्नलिखित है, यानी कि एक सुपर मार्केट में क्या चीज़ किस हिसाब है वो यहाँ पे लिखा हुआ है। टमाटर आपका क्या है, वन के जी फोर्टी का है यहाँ पे, और उसके बाद क्या है, आलू टू के जी ट्वेंटी फाइव का है, गाजर इतने की, लौकी ये और नींबू मिर्च, इतनी सारी चीज़ें यहाँ पे हैं। अब यहाँ पे कौन है, संजय ने एक बटे दो के जी टमाटर, संजय ने क्या किया है, एक बटे दो के जी टमाटर, यानी कि उसने आधा, एक के जी कितने का है, फोर्टी का, तो आधा के जी आपका कितने का हो जाएगा, ट्वेंटी का हो जाएगा, ओके। फिर उसने क्या किया है, एक बटे दो के जी टमाटर, एक के जी आलू, यानी कि दो के जी पच्चीस के, तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव के एक के जी आलू आपके हो गए, ओके। एक बटे दो के जी गाजर, यानी कि आपकी गाजर जो है आधा किलो लिए, ढाई सौ ग्राम बीस रुपए की है, तो आधा किलो आपकी कितने की हो जाएगी, फोर्टी रुपीज़ की, ठीक है, दो गुना उसको हम कर देंगे। उसके बाद है ढाई सौ ग्राम मिर्च ली, यानी कि ढाई सौ ग्राम, सौ ग्राम मिर्च दस रुपए की है, तो दो सौ ग्राम कितनी की हो गई, बीस रुपए की, और ढाई सौ ग्राम हो गई आपकी ट्वेंटी फाइव, यानी कि पच्चीस रुपए की। उसके बाद क्या है, छः नींबू खरीदे, अब उसने नींबू भी खरीदे हैं, कितने खरीदे हैं, छः नींबू खरीदे, तो एक चार नींबू दस के हैं, तो दो नींबू कितने के आएंगे, पाँच के, यानी कि फिफ्टीन के छः नींबू आपके यहाँ पे हो गए। कितने के हो गए हैं, फिफ्टीन के हो गए हैं। अब उसने क्या किया है, उसने बिल काउंटर पर दिया है, दो सौ का नोट दिया और उसे कितने रुपए वापस मिलेंगे, तो हम क्या करेंगे, इन सबको जोड़ के दो सौ में से यहाँ पे माइनस कर देंगे, ओके। तो दो सौ में से जब आप इसको माइनस करोगे तो आपके पास बचेगा, देखेंगे पहले हम इनको जोड़ लेते हैं, ट्वेंटी और फोर्टी आपका कितना हो गया, सिक्सटी, ठीक है, इसको काट देंगे हम यहाँ पे। उसके बाद है आपका फिफ्टीन और आपका ट्वेंटी फाइव, तो बीस और दस तीस चालीस, तो ये कितना हो गया आपका फोर्टी। उसके बाद आपका ये हो गया फोर्टी और ये हंड्रेड हो गया, और उसके बाद ट्वेल्व पॉइंट फाइव यानी कि एक सौ बारह पॉइंट पचास पैसे आपका क्या हो गया, काटने हैं उसमें से, कितने में से, दो सौ रुपये में से, तो दो सौ रुपये में से एक सौ बारह पॉइंट पचास काटते हैं, माइनस कर लेते हैं हम इसको दो सौ और एक सौ बारह पॉइंट पचास। एक सेकेंड मैं इसको दोबारा से करती हूँ, दो सौ रुपये हैं आपके पास, जीरो जीरो, और आपको क्या करना है, एक सौ बारह पॉइंट पचास को माइनस करना है, तो यहाँ पे हम कैरी लेंगे तो फिफ्टी आ जाएगा यहाँ पर। और यहाँ पे आपका क्या है, ये दो सौ है तो नौ में से दो गया, कितना बचा सेवन, और यहाँ पे नौ में से एक जाएगा तो एट बचेगा, और यहाँ पे आपका एक ही बचा क्योंकि हमने एक को कैरी ले लिया था, तो एटी सेवन पॉइंट फिफ्टी आपका आंसर आ जाएगा। तो आपका कौन सा ऑप्शन सही है इसमें, सेकेंड ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाएगा। ओके, चलेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्या है आपका, मैं एक दो अंकों की संख्या हूँ, यानी कि कोई संख्या है वो कितने अंकों की है, दो अंकों की। दहाई के स्थान पर अंक और इकाई के स्थान पर अंक क्रमिक अभाज्य संख्याएं हैं। अभाज्य संख्याएं कौन सी होती हैं, जो कि स्वयं से और एक से कटती हैं, बाद बाकी किसी से नहीं कटती हैं। ओके, उसके बाद क्या कह रहे हैं, अंकों का योग जो है यानी कि तीन और चार का गुणज है। अंकों का जो योग है वो क्या है, तीन और चार का गुणज, तीन चार का गुणज यानी कि थ्री इंटू फोर कितना होगा, ट्वेल्व होना चाहिए। तो यहाँ पे देख लो किसका ऐड करने से आपको ट्वेल्व मिल रहा है, एक और तीन को ऐड करने से ट्वेल्व नहीं, तीन पाँच आठ होता है, तीन दो पाँच होता है, तो सात पाँच बारह आपका यही एक ऑप्शन एकमात्र यहाँ पे सही है। तो इस तरीके से आप कितने भी बड़े क्वेश्चन को एक जरा से ट्रिक से वहाँ पे आप कर पाओगे। देखेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे, एक रेलवे स्टेशन पर कार पार्किंग की पार्किंग दर निम्न रूप से चित्रित की गई है, यानी कि आप जितने टाइम कार पार्किंग करोगे तो इतने इतने रुपए आपको यहाँ पे देने पड़ेंगे। देखेंगे हम अपने क्वेश्चन को, तो राजीव ने अपनी कार को सेवन ए एम यानी कि सात बजे मॉर्निंग में उसने क्या किया, खड़ा किया, और उसी दिन वह उसे साढ़े चार बजे लेने आया, यानी कि सेवन ए एम से फोर थर्टी पी एम तक। तो सात और पाँच कितना होता है, बारह होता है, कितना होता है, यानी कि बारह बज गए पाँच घंटे में, और पाँच चार नौ यानी कि साढ़े नौ घंटे आपके पास यहाँ पर हो गए हैं। ओके, सात से बारह बजे तक पाँच घंटे और उसके बाद चार साढ़े चार घंटे ये हैं, तो साढ़े नौ घंटे हो गए। तो देखेंगे हम दो घंटे तक पचास नहीं, दो घंटे से पाँच, और उसके बाद है आपका यहाँ पे पाँच घंटे के पश्चात आठ घंटे से और बारह घंटे के बीच में कितना है, वन फिफ्टी। तो यही आपका ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि हमारी गाड़ी जो वहाँ पे खड़ी रही थी वो साढ़े नौ घंटे खड़ी रही, तो आपका सेकेंड ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। ओके, चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है आपका, आरोही क्रम में व्यवस्थित करने पर निम्नलिखित में से कौन सी संख्या तृतीय स्थान पर होगी। देखेंगे हम यहाँ पे, सबसे पहले आपको क्या समझना पड़ेगा, आरोही और अवरोही। तो आरोही, आरोही का मतलब होता है आपका बढ़ते हुए क्रम में, जैसे कि दो तीन पाँच आठ नौ, यानी कि बढ़ता क्रम। और अवरोही, अवरोही का मतलब होता है घटता, यानी कि नौ आठ पाँच तीन दो, इस तरीके से। हमसे क्या पूछा गया यहाँ पे, हमसे पूछा गया है आरोही क्रम में लगाना है हमें इस संख्या को। ओके, तो हम सबसे पहले हमारी सबसे छोटी संख्या देखेंगे जीरो पॉइंट सेवन सेवन, तो जीरो पॉइंट सेवन सेवन आपकी सबसे छोटी है। उसके बाद आपकी क्या है, seven point zero zero seven, seven point zero zero seven. उसके बाद है आपकी seven point zero seven, seven point zero seven.
उसके बाद हमारी कौन सी आएगी यहाँ पे? Seven point seven zero, seven point seven zero और एक ही बची है उसके बाद हमारी seven point seven zero seven. तो आपका ऑप्शन इसमें क्या कौन सा होगा? तृतीय, हमसे कौन सी पूछी? थर्ड वाली, यानी कि एक दो तीन, तो तीन पे आपकी seven point zero seven, seven point zero seven आपका थर्ड ऑप्शन भी है, यही आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। ओके, चलेंगे आज के लास्ट क्वेश्चन पर। आपको सेशन कैसा लगा जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में, और देखते हैं फिर क्वेश्चन को। एक पांच अंकों की संख्या में दहाई के स्थान का अंक आठ है, यानी कि एक इकाई मतलब इकाई दहाई सैकड़ा, यानी कि one tens hundred thousand ten thousand, ठीक है, यानी कि दहाई का अंक कितना बता दिया? एट बता दिया इन्होंने। उसके बाद कह रहे हैं दहाई के स्थान के अंक का, जो इकाई का, इकाई के स्थान का अंक है वो दहाई के स्थान के अंक का एक चौथाई, यानी कि अब आठ का एक चौथाई कितना हो जाएगा? वन बाई फोर, तो चार दूनी आठ, यानी कि क्या हो जाएगा? दो। एट्टी टू आपका किसमें है? तो आपके दो ऑप्शन तो इसमें पहले ही कट गए, इनको एट्टी टू एट्टी टू दो में ही है। उसके बाद कह रहे हैं हजार के स्थान का अंक जीरो है। अब इसमें देख लो हजार के स्थान का अंक किसमें जीरो, ये तो आपका हंड्रेड्स का, यानी कि यहाँ पे तो आपका zero one tens hundred thousand, तो यहाँ पे आपका हंड्रेड की जगह पे जीरो है तो ये भी कट जाएगा। तो ऑप्शन आपका यहाँ पे कौन सा सही हो जाएगा? फोर्थ वाला ऑप्शन आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। इस तरीके से आपको स्मार्टली वर्क करना होता है ताकि आपको टाइम कम से कम वहाँ पे लगे और आप मतलब बहुत यानी कि अच्छे से कर पाओ और टाइम से उसको फिनिश भी कर पाओ। ओके, टाइम का बहुत बड़ा इशू होता है बच्चों को। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं, कहते हैं मैम मुझे आ तो रहा था बट टाइम कम पड़ गया, तो उस टाइम को भी आपको मैनेज करना वहाँ पे सीखना पड़ेगा। ओके, तो I hope आपको सेशन पसंद आया होगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ओके, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए अभी तक, क्योंकि इस तरीके की इंपॉर्टेंट वीडियोस आपको यहाँ पर मिलती रहेंगी। Thanks for watching. जय हिंद।